हमारे साथ में इस समय अल्पसंख्यक कल्याण राज्य मंत्री दानिश आज़ाद अंसारी हैं। दानिश जी, लगातार मौलाना मदनी की अगर बात करें तो उनके बयान सामने आ रहे हैं। कभी वो संघ प्रमुख मोहन भागवत जी को लेकर बयान देते हैं, कभी मुसलमानों के इतिहास की बात आती है। किस तरह से देखते हैं उनके बयानों को?
देखिए, मेरा मानना है कि आज हमारा देश जो है, हिंदुस्तान, ये पूरे विश्व में एक ताकत बन के उभर रहा है और इसमें हम सबको अपनी सकारात्मक सहभागिता बनानी चाहिए ताकि हम अपने देश को तरक्की की तरफ, मजबूती की तरफ आगे ले जाएं। और इसमें सभी जाति, धर्म, मजहब लोगों का जो है इसमें इंवॉल्वमेंट होना चाहिए निश्चित तौर पे। और यही सोच हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, हमारे तमाम देश के लोग रखते हैं। और आज हमको अपने प्रधानमंत्री जी के रूप में एक ऐसा सशक्त नेतृत्व मिला है जिसने पूरे विश्व में जो है भारत का लोहा मनवाया है। हमें ज़रूरत है अपने समाज में एकता बनाए रखने की, हमें ज़रूरत है अपने समाज में सकारात्मक माहौल बनाए रखने की, हमें ज़रूरत है देश के तरक्की के बारे में सबकी क्या सहभागिता रहे, इन बातों में चर्चा करने की। निश्चित तौर पे हम सब अपने मुल्क से को आगे ले जाएं, अपने मुल्क को और बेहतर दिशा में ले जाएं। हमारे मुल्क के चाहे हमारे हिंदू भाई हो, चाहे मुस्लिम भाई हो, सभी जो मज़हब के लोग हैं, ये सब शिक्षित होकर, सशक्त होकर मुल्क को आगे बढ़ाने में अपनी भूमिका निभाएं, यही सबकी सोच होनी चाहिए।
इस तरह की जो आपने एक सोच की बात की, जो आपने कहा एक सकारात्मक माहौल बनाने की बात की, ऐसे में जब ये बयानबाजी होती है जैसी आजकल पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं मौलाना मदनी की तरफ से आ रही है, किस तरह से आप देखते हैं, इन लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं?
देखिए, हमारे सब सभी के लिए, समाज के जो भी जिम्मेदार लोग हैं, जो भी आ, ऐसे लोग हैं, सबको जो है ऐसे बयान, ऐसे स्टेटमेंट से बचना चाहिए जिसमें समाज में कोई कन्फ्यूजन पैदा हो। हम सबको अपने समाज को सशक्त बनाने की तरफ, शिक्षित बनाने की तरफ आगे ले जाना चाहिए। आज जिस तरीके से अगर मैं मुस्लिम समाज के एजुकेशन की बात करूं, जितना बेहतर काम हमारे मोदी सरकार और योगी सरकार के नेतृत्व में हुआ है, आप देखिए, चाहे मदरसा एजुकेशन की बेहतरी का काम हो, चाहे हमारे अल्पसंख्यक समाज को मुख्यधारा से जोड़ने का काम हो। आज आप देखिए कि उत्तर प्रदेश सरकार ने अल्पसंख्यक समाज के, मुस्लिम समाज के नौजवानों को जो है सिविल सर्विसेज के लिए भी आगे बढ़ाने के लिए लगातार काम करने की शुरुआत की है। अभी हमने ऐसे सत्तर बहत्तर बच्चों को हमने सेलेक्ट किया है जिनको हम सिविल सर्विसेज की पूरी कोचिंग कराएंगे। तो ऐसे समाज का निर्माण हमारा जो नेतृत्व कर रहा है और इसमें सब कोई आगे बढ़ के सबको अपनी सहभागिता देनी चाहिए। धन्यवाद।
शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ में दानिश अंसारी, जिन्होंने कहा कि एक तरफ सरकार ये कोशिश कर रही है कि कैसे जो अल्पसंख्यक समाज है वहां पर भी जो लोग हैं सब विकास की मुख्य धारा से जुड़े हैं, उनके लिए तमाम योजनाएं भी लाई जा रही हैं, उन पर काम हो रहा है। ऐसे वक्त जब एक सकारात्मक माहौल हो तो कोई भी ऐसा बयान नहीं आना चाहिए, कोई भी बयानबाजी नहीं होनी चाहिए जो समाज में भेदभाव लाए, एक विभाजन का माहौल खड़ा करे। कैमरा सहयोगी हरिओम के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।